जब अचानक इतने सारे नागों का झुंड ayodhya पहुंचा तब पुलिस भी देखकर भागे। और फिर क्या हुआ दोस्तों, सबसे पहले तो गिद्ध का झुंड राम मंदिर में दिखाई दिया, जिसे जटायु के वंशज कहा जा रहा है। लोग इनकी पूजा कर रहे हैं। और कुछ देर बाद कई बंदर भी आ पहुंचा, जिसे वानर सेना का प्रतीक दिया जा रहा है। और इसके बाद कुछ भालू ayodhya में अचानक से देखे गए, जो कि जामवंत का प्रतीक है। लेकिन अब एक ऐसा चमत्कार देखने को मिल रहा है जो ayodhya के लोगों के लिए ही खतरा साबित हो रहा है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत बड़े रहस्य से पर्दा उठने वाला है। आखिर राम जी का नागों के साथ क्या संबंध है? आखिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले इतने सारे नाग एक के बाद ayodhya में क्यों निकल रहे हैं, वो भी अलग-अलग प्रजाति के आगे बढ़ने से पहले? अगर आप भी भगवान श्री राम का सेवक हैं तो सच्चे दिल से इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। दोस्तों, 22 जनवरी सोमवार के दिन ayodhya के नवनिर्मित राम मंदिर में होने जा रही ramlala की प्राण प्रतिष्ठा का सभी देशवासियों को बेसब्री से इंतजार है। भगवान श्री राम जी के भव्य स्वागत की तैयारी जोरों शोरों पर है। ये तारीख कोई आम तारीख नहीं है, बल्कि इसके पीछे बहुत ही खास महत्व छिपा हुआ है। आखिर राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के लिए 22 जनवरी का समय ही क्यों चुना गया? इसके पीछे का रहस्य जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। त्रेता युग में प्रभु श्री राम का जन्म अभिजीत मुहूर्त में हुआ था। 22 जनवरी सोमवार के दिन मृग शीर्ष नक्षत्र में अभिजीत मुहूर्त का संयोग बन रहा है। यही कारण है कि इस तिथि को ramlala की प्राण प्रतिष्ठा के लिए चुना गया है। साथ ही ये भी माना जा रहा है कि इस शुभ मुहूर्त में ramlala की प्रणाम प्रतिष्ठा करने से प्रभु श्री राम सदैव मूर्ति के अंदर विराजमान रहेंगे। लेकिन जैसे जैसे प्राण प्रतिष्ठा का समय नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे अलग-अलग प्रजाति के नाग अचानक ही ayodhya में प्रकट हो रहे हैं, जो कि ayodhya वासियों के लिए खतरा बनते जा रहे हैं। लेकिन गिद्धों का और भालुओं का संबंध तो प्रभु श्री राम से बताया जाता है। उन्होंने रामायण में उनकी सहायता भी की थी, लेकिन इन नागों का श्री राम के साथ क्या संबंध है? आज की वीडियो में इस रहस्य से पर्दा उठने वाला है। चौंकाने वाली बात यह है कि इनमें दो प्रजाति के नाग अलग-अलग क्षेत्र में बार-बार निकल रहे हैं, जिनका संबंध बासुकी और तक्षक नाग के साथ जोड़ा जा रहा है। ऐसा कहा जाता है प्रभु श्री राम के भाई लक्ष्मण साक्षात अनंत शेष नाग का रूप है और वासुकी नाग, तक्षक नाग और शेष नाग तीनों ही आपस में भाई है, जिसमें तक्षक और वासुकी नाग पाताल में निवास करते हैं और शेषनाग बैकुंठ में भगवान विष्णु की सेवा करते हैं। तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि जब प्रभु श्री राम अपने भाई लक्ष्मण यानी शेषनाग और माता सीता के साथ ayodhya धाम पहुंच रहे हैं, तो क्या शेषनाग के दोनों भाई पाताल में से उनसे मिलने के लिए बार-बार प्रकट हो रहे हैं?
दोस्तों, ये रहस्य बहुत बड़ा है, क्योंकि ayodhya के क्षेत्र से जब एक सांप को पकड़कर सुरक्षित इलाके में छोड़ा जाता है तो वही सांप पुनः राम मंदिर परिसर में भी देखा जाता है, जिससे कई बार मजदूरों को भी काम करने में भय महसूस होता है। लेकिन जय श्री राम का नाम उन्हें हिम्मत देता है। आप भी नीचे कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। लेकिन दोस्तों, प्रभु श्री राम का नागलोक के वीडियो के साथ क्या संबंध है, वो सच्चाई जानकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, क्योंकि पूरे घटनाक्रम को मल्टीवर्स के साथ जोड़कर देखा जा रहा है, जिसे हिंदी में सृष्टि चक्र कहते हैं। मल्टीवर्स की सच्चाई जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, ayodhya में अचानक से नागों का पाया जाना, वो भी राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले, तो इनका संबंध भी वासुकी और तक्षक नाग से लगाना गलत नहीं होगा। इन नागों के दर्शन मात्र से भक्तों का उद्धार हो जाता है। एक ऐसी सच्ची कहानी आपको बताने जा रहे हैं जिसका संबंध रामायण से जुड़ा है और इसे जानकर आपको विश्वास हो जाएगा। दोस्तों, आज तक किसी ने ayodhya में जटायु वानर भालू नहीं देखे थे, लेकिन अब भगवान श्री राम के स्थापित होने के समय आए तो ये सभी मिलने आए हैं, प्रभु श्री राम का आशीर्वाद लेने आए हैं। दोस्तों, अब राम मंदिर बनकर पूरा तैयार है, अब बस इंतजार है सबको 22 जनवरी का। क्या आपको पता है राम मंदिर में बनाए गए हवनों की संख्या कितनी है और राम मंदिर में कितनी सीढ़ियां बनाई गई हैं और यह राम मंदिर कितने मंजिलों का बनाया गया है? राम मंदिर के अंदर कौन कौन से कीमती पत्थर चुनाव किए गए हैं? राम मंदिर की लंबाई पूर्व से पश्चिम में 380 फीट रखी गई है, इसी के साथ चौड़ाई 250 फीट तक कराई गई है और ऊंचाई इसकी 160 फीट है। राम मंदिर कुल 3 मंजिलों का है, जिसमें प्रत्येक मंजिल की ऊंचाई 20 फीट है और इस मंदिर में कुल 390 खंबे हैं तथा 45 द्वारा बनाए गए हैं। इसी के साथ यह बताया जा रहा है कि ayodhya में 2 मांडवों में 9 हवन कुंड बनाए गए हैं। इस साथ इसमें 121 पुजारी बताया जा रहा है कि ayodhya के लिए अगरबत्ती की लंबाई 108 फीट है तथा इसका वजन 3500 किलोग्राम है, जो ayodhya में 19 जनवरी तक पहुंच जाएगी। अब बात करते मंदिर के उद्घाटन में कौन-कौन महान हस्तियां आएंगी, वो जान लेते हैं। तो दोस्तों, देश से ही नहीं बल्कि विदेश में भी राम मंदिर की चर्चा बड़ी जोरों से हो रही है। बताया जा रहा है कि भारत की महान हस्तियां 22 जनवरी को जो आएगी, उनका नाम है श्री नरेंद्र मोदी, द्रौपदी मुर्मू, अमित शाह, राजनाथ सिंह, श्री जगदीश सिंह, योगी आदित्यनाथ, सुश्री ममता बनर्जी, पुष्कर सिंह धामी। ये महान हस्तियां मंदिर के उद्घाटन में पहुंचेगी। भारत के बड़े कथावाचकों के नाम के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले बाबा बागेश्वर, फिर जया किशोरी जी, श्री अनिरुद्ध आचार्य महाराज जी, देवकी नंदन ठाकुर जी, जगत गुरु रामभद्राचार्य जी। अब बात करते हैं भारत के बॉलीवुड कलाकारों के नाम के बारे में। सबसे पहले नाम आता है अमिताभ बच्चन का। उसके बाद में बताया जा रहा है कि गोविंदा, अक्षय कुमार, अजय देवगन, मिथुन चक्रवर्ती, सीमा चौधरी, अभिषेक कुमार, सलमान खान, शाहरुख खान, रणबीर कपूर। वही क्रिकेटरों के बारे में बताया जा रहा है, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर, रोहित शर्मा जी मंदिर के उद्घाटन में शामिल होंगे। लेकिन अभी कुछ ऐसी चमत्कारी घटना सामने आ रही है जिसे देखकर हर भारतवासी हैरान है। जो गिद्ध और भालू हमें पिछले कई सालों से कई नजर भी नहीं आए हैं, लेकिन बड़ी संख्या में गिद्धों और भालू का झुंड का झुंड पहुंच गया है। बहुत लोग इन्हें साक्षात जटायु जामवंत का रूप कह रहे हैं, जो भगवान श्री राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए आए हैं। लोगों को हैरानी इसलिए हो रही है और भालुओं की प्रजाति भारत से विलुप्त होने की कगार पर है। साल 2000 के बाद इतनी संख्या में कहीं पर भी नजर नहीं आए और इतनी बड़ी संख्या में ayodhya पहुंच जाना वाकई में भगवान श्री राम का चमत्कार है। और यह खबर जब मीडिया के अंदर पहुंची तो सब जगह भगवान श्री राम के चमत्कार की चर्चा बहुत तेजी से होने लगी। इस चमत्कार को आज वैज्ञानिक भी मान रहे हैं। आज के इस वीडियो में भगवान श्री राम के मंदिर बनने के वक्त हुए वह चमत्कार बताएंगे जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। दोस्तों, ayodhya मंदिर में हजारों की संख्या में लंगूरी बंदर भी नजर आ रहे हैं, जो साक्षात हनुमान जी की चमत्कारी कृपा होने का अंदाज बताया जा रहा है। इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय श्री राम।